Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आप सभी का मेरे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज यह एक 39 इयर्स लेडी का पाम है और इसे मैं आज एनालिसिस करूंगा और मैं यह भी बता देता हूं कि यह घर के कार्यों में ज़्यादा रुचि रखती हैं, लेकिन बाहर के कार्यों में यानी कि जॉब वाले कार्यों में इनका सेकेंडरी रुचि है, सेकेंडरी प्लेस है इनका, इसलिए मैंने इनके हाथ की एनालिसिस करने के लिए लेफ्ट पाम को लिया है यहाँ पे। तो दोस्तों, इनका जो पाम का जो कलर है, ये तो ओरिजिनल कलर नहीं, इसमें इन्होंने कलर लगाया हुआ है, लेकिन मैंने देखा है पाम का कलर, तो पाम का कलर जो है वो बहुत ही अच्छा है। वो पिंकिश कलर का लिए हुए है, पिंकिश प्लस वाइट कलर का लिए हुए हैं। और इनका जो है चौकोर पाम है, मीन्स क्वाड्रिलेटरल फॉर्म में है ये पाम, तो ये एनर्जी भी देती है। एनर्जी देने के कारण ये लोग थकते नहीं हैं और अपने अथक परिश्रम से अपने फैमिली को एक अलग लेवल तक पहुंचाने की कोशिश करते रहते हैं। ये इनके हाथ के साइज़ से पता चलता है। फिर इनके उसके बाद इनके फिंगर्स की बात की जाए तो इनके फिंगर्स भी अच्छी खासी लेंथ में है। तो मतलब कि जिन जिस चीज़ों पे जितना सोचना चाहिए, जितना विचार करना चाहिए, उतना ही सोचेंगे और विचार करेंगे। ज़्यादा न सोचना होता है इन लोगों के लिए और नहीं ज़्यादा विचार करते हैं किसी भी चीज़ों पे, कोई भी चीज़ पे फाइनल डिसीजन करने के लिए। बहुत सारे लोगों के बारे में मैंने बताया है दोस्तों अपने ही चैनल पर कि जिनकी लंबी उंगलियाँ होती है विथ रिस्पेक्ट टू पाम, जिनकी लंबी उंगलियाँ होती है तो वो ज़्यादा सोच विचार करते हैं, लेकिन इनका जो है दोनों का यानी पाम और हैंड, सॉरी ये फिंगर्स और पाम दोनों की साइज़ जो है वो लगभग बराबर की स्थिति में है, तो ये इनको बैलेंस करेगी। कोई भी चीज़ पे डिसीजन लेने में इनको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, ज़्यादा ये नहीं सोचती होंगी, ये सारी चीज़ें बताती हैं। यदि जुपिटर फिंगर की बात की जाए तो अच्छी स्थिति में है, लेकिन यदि यहाँ पर इनकी सैटर्न फिंगर की बात की जाए तो सैटर्न फिंगर आप देख रहे होंगे अपोलो फिंगर की ओर, दैट मीन्स इसको हम रिंग फिंगर भी कहते हैं, रिंग फिंगर की ओर थोड़ी सी बेंड हो रही है, तो यह दर्शाती है कि इनके पास फैमिली का बर्डन बहुत अधिक रहता है, फैमिली के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं। और एक चीज़ ये भी कारण है कि यहाँ पे ये एल्डर हो हैं, ये एल्डर अपने फैमिली में ये एल्डर हैं, और ये मैंने प्रेडिक्शन करके इनको बताया था कि ये एल्डर हैं और इन्होंने एग्री भी किया था कि हाँ yes I am elder in my siblings, और तो इसके कारण भी फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ ज़्यादा ही इन लोगों के ऊपर पड़ जाती है। इस तरह से कुछ देखे जा सकते हैं। यदि इनके सन फिंगर की बात की जाए, अपोलो फिंगर या फिर रंग रिंग फिंगर की बात की जाए तो ये बिल्कुल स्ट्रेट है, तो इसमें कोई ए, हानि वाली बात नहीं, ये अच्छी ठीक है, इसमें कोई दोष नहीं इस उंगली में। और एक चीज़ और मैं बता देना चाहता हूँ कि यदि सैटर्न फिंगर यदि सन फिंगर की ओर पहुँचती है तो यह अपने आप में इंडिपेंडेंसी चाहता है। अपने आप में इस तरह के जातक लोग जो होते हैं, इस तरह के जो इंडिविजुअल्स होते हैं, अपने आप में इंडिपेंडेंसी चाहते हैं। ये लोग कुछ भी सोचते हैं, कुछ भी विचार करते हैं तो उनमें ये दूसरे लोगों का विचार तो ले सकते हैं या फिर नहीं भी ले सकते हैं, लेकिन क्या होगा कि जो इनके मन में होगा वही कार्य करेंगे। तो ये इनको रिवेलियस भी बनाता है कभी-कभी, यह भी दर्शाया जा सकता है। और ये फिंगर इनका जो है बिल्कुल ही अलग हो रहा है इन बाकी इन बाकी फिंगर से, तो ये कह सकते हैं कि इनमें एक्यूटनेस भी होगी और अच्छी खासी ये किसी भी चीज़ों को ग्रहण करने में माहिर होंगे। यह कैलकुलेटिव होते होंगे, बिजनेस माइंडेड, यानी फिर यदि मनी की बात आए तो फिर अकाउंटेंसी की बात आए तो अच्छी तरीके से ये मैनेज कर सकती हैं। ऐसे लोग क्लेवर प्रकृति के इंसान होते हैं, दूसरों से काम निकलवा भी सकते हैं अच्छी तरीके से। इस तरह के इंसान इस की कैटेगरी में इनको रखा जा सकता है। उसके बाद इनके जो माउंट का जो स्लोप है वो देखा जा रहा है कि यहाँ पे बिल्कुल धनुषाकार है। जब इस तरह के माउंट का शेप आता है तो व्यक्ति के पास जो भी पॉसिबिलिटीज़, जो भी ए, सामने जो कार्य आता है, जो भी इनके सामने जो प्रोजेक्ट आता है उसको ये लेने की कोशिश करते हैं। That means ये अपॉर्चुनिस्टिक होते हैं। जो भी अपॉर्चुनिटीज़ अपॉर्चुनिटीज़ इनके पास आता है उस अपॉर्चुनिटीज को लेकर ने लेकर के आगे बढ़ने की ये कोशिश करती हैं। इस तरीके के कैरेक्टरिस्टिक्स को हम देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों फिंगर्स की एनालिसिस होगी। फिंगर्स की एनालिसिस करने के बाद हम क्या करेंगे, इनके पाम के एनालिसिस पर जाएंगे। तो इनके पाम में भी आप देख पा रहे होंगे, सबसे पहले हम इनकी लाइफ लाइन को हम एनालाइज करेंगे, फिर इनके माइंड लाइन को एनालाइज करेंगे और इनके फिर उसके बाद हार्ट लाइन को हम एनालाइज करेंगे। दोस्तों तो सबसे पहले की बात तो हम ये कर लें कि इनका जो लाइंस है, लाइंस बहुत पतली है इनकी। जब इस तरह की लाइंस होती है, पतली होती है, लेकिन लाइवलीनेस लिए हुए हैं। जब इस तो बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव लाइंस होते हैं। इस तरह के जो लाइंस होते हैं बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव लाइंस होते हैं। मतलब ये थोड़ा सा भी परिश्रम करेंगे तो अच्छा खासा रिजल्ट इनको मिलेगा। जब इनको फेट लाइन सपोर्ट करेगा, जब इनको लाइफ लाइन सपोर्ट करेगा या फिर हार्ट लाइन सपोर्ट करेगा, माइंड लाइन सब सपोर्ट करता है, इन लोगों को अच्छी तरह से सिंक करने आता है। इन लोगों का माइंड भी बहुत अच्छी तरीके से चलता है, क्विकली चलता है और ये लोग अच्छी तरीके से रिफाइंड सोच वाले भी होते हैं और दूसरों के प्रति भी अच्छी सोच ही रखते हैं। जो कि यहाँ पर से भी पता चल रहा है कि इनके हाथ में जो गहराई है, हाथ में गहराई रखने के कारण होने के कारण और जुपिटर माउंट की साइज बड़े होने के कारण ये लोग दानशील प्रवृत्ति के भी होते हैं, उदार प्रवृत्ति के होते हैं, नोबल कैरेक्टरिस्टिक के होते हैं ये लोग। इस तरीके की चीज़ें देखी जा सकती हैं इनमें। तो और इनके माउंट की स्पेशल यदि सैटर्न माउंट की बात की जाए तो सैटर्न माउंट भी दबी हुई, जितनी दबी हुई होनी चाहिए उतनी दबी हुई है। तो जाहिर सी बात है जब इतनी दबी हुई माउंट रहती है तो व्यक्ति का भी एनर्जी बैलेंस फॉर्म में रहता है, इसमें भी कोई ज़्यादा परेशानी नहीं। लेकिन एक चीज़ मुझे दिख रही है यहाँ पे कि एक लगभग त्रिशूल का ये फॉर्मेशन बना रही है, इस तरीके से मैं दिखा रहा हूँ आपको किस तरीके से। यहाँ पे ये फेट लाइन गई, यहाँ से इस तरीके से और यहाँ से इस तरीके से एक लाइन निकल रही है। तो ये एक कंप्लीट त्रिशूल का फॉर्म ये बना रही है। तो त्रिशूल का कुछ ना कुछ इनको ये क्या करेगा, बेनिफिट्स देगा। जैसे कि ये अभी जिस पोजीशन में होंगी ये कंप्लीट सेटिस्फाइड होंगी अपने लाइफ से, अपने लाइफ से कम्प्लीटली यदि फाइनेंशियली, चूँकि सैटर्न हमें यदि पाम की बात की जाए तो सैटर्न हमें फाइनेंशियली फाइनेंस के बारे में बताता है, ये सारी चीज़ें बताता है। और उसके बाद हम यदि अपोलो माउंट की बात करें यानी सन माउंट की बात करें तो सन माउंट पे एक अच्छी रेखा निकल रही और ये भी एक छोटी सी रेखा है। तो क्या होता है जब दो रे, रेखाएँ होती है तो इनको अपने नॉलेज पे थोड़ा सा ये प्राइड फील करते हैं। लोगों को ये सलाह तो देना पसंद करते हैं लेकिन ये थोड़ा सा प्राइड फीलिंग करते हैं। इस तरीके की चीज़ें देखी जा सकती हैं। समझ तो अच्छी खासी होती है। यदि सन माउंट की बात की जाए तो सन माउंट पे भी एक स्ट्रेट लाइन है। इस तरीके से जब एक स्ट्रेट लाइन होती है और एक थोड़ी सी एक लाइन इधर से जा रही है, मैं दिखाता हूँ आपको, यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन जा रही है और यहाँ से ये एक एक थोड़ी सी लाइन सपोर्टिंग लाइन जा रही है। जब इस तरह की स्थिति बनती है तो इनके next half of the life जो होता है, जो first half of the life से बेटर, ज़्यादा बेटर होता है, ये देखा जाता है इनका। उसके बाद हम इनके मरकरी माउंट की बात करें तो मरकरी माउंट बिल्कुल ही स्वच्छ है, बिल्कुल बहुत ही अच्छा है। और जितना इसमें पफीनेस होना चाहिए, जितनी इसको फ्लफ़ी होनी चाहिए, उतना ही फ्लफ़ी है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ए, पैसे की से रिलेटेड यदि बात की जाए तो पैसे से रिलेटेड कभी भी इनको परेशानी नहीं होने जा रही है। और इनका कुछ प्रश्न भी था दोस्तों कि ये अगले दो से चार सालों में कुछ फाइनेंशियली परेशानी तो नहीं होगी, उसको भी हम लेंगे इनके क्वेश्चन को। और इनको रिलेशनशिप में भी थोड़ी इश्यूज रहती है, उसको भी मुझे देखना होता है। और इनको जॉब में भी ये ट्राई कर रहे हैं तो क्या जॉब इनको मिलेगी या नहीं मिलेगी, इन सभी प्रश्नों को भी हम सबसे पहले ले लेते हैं, उसके बाद हम एनालिसिस करना शुरू करेंगे। यदि रिलेशनशिप की परेशानी, रिलेटिव्स के द्वारा परेशानी की बात की जाए तो आप देख पा रहे होंगे कि ये दोनों लाइन्स जो हैं हमारा लाइफ लाइन और माइंड लाइन है। माइंड लाइन से कुछ ज़्यादा मोटी हो रही इनकी हट लाइन। जब इस तरह की पर, जब इस तरह की स्थिति आती है तो अपने वाइफ हस्बैंड में हो सकता है परेशानी नहीं हो, लेकिन रिलेशनशिप इश्यूज रहते हैं इन लोगों के पास। रिलेशनशिप इश्यूज रहने का मतलब क्या होता है कि अपने भाई बहनों से, अपने माता पिता से कटु संबंध या फिर ये सही संबंध नहीं होना। अच्छा जो एक पॉजिटिव माहौल होता है अपने लोगों के साथ, वैसा पॉजिटिव माहौल नहीं रह पाता है। ये चीज़ दिखाती है इनकी जो मोटी हर्ट लाइन है वो इस चीज़ के बारे में बताती है। और एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर और क्लियर कर दूँ कि ये एक थोड़ा सा यव साइन हो सकता है आप लोगों को पता नहीं चल रहा होगा, लेकिन यहाँ पे यव साइन है तो हो सकता है इनको कुछ क्रॉनिक डिजीज होने की संभावना हो, जो कि लीनियज डिजीज होगा, जो कि वो इनको हो सकता है फोर फादर से मिले। तो इनको क्या करना चाहिए, इसलिए मैं बार-बार सजेस्ट करता हूँ प्राणायाम और एक्सरसाइज से हमेशा हम लोग को साथ रखना होता है और हमेशा एक्सरसाइज प्राणायाम करते रहेंगे तो स्वस्थ रहने की कोशिश करेंगे। रेस्पिरेटरी रिलेटेड भी परेशानी होने की संभावना है इनके, जो over the after the age of sixty years को दर्शा रही है कि after the age of sixty years respiratory related परेशानी हो सकती है। और उसके बाद कुछ लाइंस यदि हम हर्ट लाइन की बात करें तो हर्ट लाइन से कुछ लाइंस भी फॉल कर रही है, तो ये भी दिखाती है कि रिलेशनशिप इश्यूज रहेंगे कुछ ना कुछ, या तो या तो वाइफ हस्बैंड के बीच रहेगा, वाइफ हस्बैंड के बीच नहीं रहेगा तो फिर अपने ही लोगों के बीच से ये रिलेशनशिप में इश्यूज रहेंगे, कहीं ना कहीं रिलेशनशिप इश्यूज रहेंगे, ये सारी चीज़ें बताती है। इसके बाद इनके वेनस माउंट को देखा जाए दोस्तों तो वेनस माउंट बहुत ही अच्छी पोजीशन में आप देख पा रहे होंगे, खास करके ये पोजीशन जो है बहुत ही अच्छी उभार लिए हुए है। तो इनको लग्जरी से प्यार होता है, ये लोग अच्छी तरह से मतलब अपने आप को डेकोरेट करके रखना चाहते हैं, अपने हाउस को डेकोरेट करके रखना चाहते हैं और लग्जरियस लाइफ को जीना पसंद करते हैं। इन लोग, ऐसे लोगों का जो सिलेक्शन होता है, सिलेक्शन भी बहुत अच्छा होता है। इनका जो सिलेक्शन होगा वो लोगों के द्वारा पसंद किया जाता होगा, लोगों के द्वारा लाइक किया जाता होगा, इस तरह के सिलेक्शन वाले लोग होते हैं। और इनका लव लाइफ भी कहा जाए तो बहुत अच्छा रहता है। यदि वेनस अच्छा होता है तो लग्जरियस लाइफ देता ही है। बहुत सारे तरीके के आप मतलब कह सकते हैं इस वर्ल्डली लाइफ को जीने के लिए यदि वेनस माउंट इस तरह का हो तो सबसे परफेक्ट वेनस माउंट की कैटेगरी में हम इसको रख सकते हैं। लेकिन कुछ छोटी-छोटी लाइंस आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर कुछ छोटी-छोटी लाइंस है, तो ये सारी छोटी-छोटी लाइंस क्या होती है, इनको एक मेंटल, मेंटल टेंशन देती है। तो हाँ, मेंटल टेंशन तो दिख रही है इनके, ये छोटी-छोटी मेंटल टेंशन देती है, इतनी भी बड़ी मेंटल टेंशन नहीं कि इनको परेशानी ज़्यादा हो। और उसके बाद एक एथलेटिक लाइन भी दिख रही है, जो कि मैंने इनसे पूछा भी था कि क्या आप do you take interest in doing exercises और योगा, तो इन्होंने कहा था yes I at my schooling और college time I was participating in karate. तो यहाँ से ये कंफर्म हो जाता है कि हाँ, ये लोग अपने बॉडी को, बॉडी के रूप में, बॉडी को लेकर के भी सजग रहते हैं और एथलेटिक टाइप पर्सनालिटी इन लोगों की होती है। उसके बाद मार्स माउंट की बात की जाए तो मार्स माउंट को भी अच्छा खासा जगह मिला हुआ है और यह और इनर मार्स की भी बात की जाए तो इसका भी अच्छा खासा जगह मिला हुआ है। तो इनर मार्स और आउटर मार्स दोनों ये बता रही है कि इनको रोग प्रतिरोधक क्षमता मीन्स कि जो रेजिस्टेंस पावर जो होता है, बॉडी का रेजिस्टेंस पावर जो होता है वो भी इनका अच्छा खासा है। तो मीन्स कि कह सकते हैं कि जो सीजनल डिजीजेज होते हैं, सीजनल डिजीज तो इनको शायद ही कभी होती होगी, लेकिन हाँ क्रॉनिक डिजीज की ओर यहाँ पर से इशारा कर रही है। तो ये आजकल तो ये नॉर्मल बात हो गई, हाइपरटेंशन, एचपी हाइपरटेंशन होता है, बीपी होता है या फिर डायबिटीज होता है, तो ये सब अभी इनको कुछ नहीं सोचना है। ये आफ्टर the age of 55 और 60 के बाद ही ये होने की संभावना है, लेकिन अभी से एक्सरसाइज करते रहेंगे और ये एथलेटिक टाइप पर्सनालिटी भी है इनका, एथलेटिक टाइप का हाथ भी है इनका, तो जाहिर सी बात है ये कोशिश करते रहेंगे तो इनको और भी अधिक सफलता मिलेगी। और उसके बाद मून माउंट की बात की जाए दोस्तों, और मून माउंट से भी ही इनकी यदि लक लाइन की, फेट लाइन की बात की जाए तो मून माउंट से ही इनकी फेट लाइन भी बता रही है। तो जाहिर सी बात है कि इनका फाइनेंशियल अपग्रेडेशन अपने होम टाउन से बहुत दूर जा कर के होता है और ये अभी foreign कंट्रीज़ में रह रहे हैं, जिससे ये साबित होता है कि इन लोगों का जो फाइनेंशियल अपग्रेडेशन जितना ये दूर रहेंगे अपने घरों से उतना ही सुकून भरी लाइफ जिएंगे। और उसके बाद यदि माउंट्स के बारे में तो चर्चा हो गया दोस्तों, राहु माउंट भी दबा हुआ है और केतु माउंट पे कुछ खास तो साइन नहीं दिख रही है मुझे, तो केतु माउंट के बारे में कुछ कहना ज़्यादा उचित नहीं है। लेकिन यहाँ पर कि इस माउंट की बात की जाए तो राहु माउंट दबा हुआ है, तो इस तरह के जब राहु माउंट की स्थिति होती है तो ऐसे लोग नोबल कैरेक्टरिस्टिक्स के लोग होते हैं, उदार प्रकृति के लोग होते हैं, ऐसे लोग, ये सारी चीज़ें कहा जा सकता है इनके बारे में। और यदि लाइफ लाइन की बात करें तो लाइफ लाइन बिल्कुल ही हक करती हुई नज़र आ रही है, यहाँ पर से आप देख पा रहे होंगे, और बिल्कुल अच्छा खासा स्पेस मिल रहा है। तो इन लोगों का स्टेमिना फिर यहाँ से ये साबित हो रहा है, प्रूफ हो रहा है कि इन लोगों की एनर्जी एंड स्टेमिना अच्छी खासी रहती है। और ख़ास करके यदि इनके बॉडी रेजिस्टेंस की बात की जाए, यानी बॉडी डिजीज रेजिस्टेंस की बात की जाए तो अच्छी खासी ही होती है। और यहाँ पर आप देखिए दोस्तों कि इनके कुछ यहाँ पर त्रिभुज के यानी ट्रायंगल के फॉर्मेशन बन रहे हैं, यहाँ पर भी ट्रायंगल के फॉर्मेशन बन रहे हैं, कुछ दो तीन ट्रायंगल के फॉर्मेशन बन रहे हैं और कुछ यहाँ पर क्या आ रहे हैं, कुछ जो होते हैं वो अपवर्ड लाइंस भी आ रहे हैं यहाँ पर कुछ। तो ये बताते हैं कि इनकी एकेडमिक्स और कॉलेज लाइफ अच्छी रही होगी और हो सकता है इनके कुछ अवार्ड वगैरह मिला होगा, तो इन्होंने कंफर्म किया था, yes I was get I was getting awarded while the time while my college time और स्कूल टाइम, इन्होंने कंफर्म भी किया था। और उन्होंने ये uh, पूछा था कि क्या uh, uh, मेरा दो चार सालों में कुछ परेशानी होगी क्या आने वाले टाइम में। तो यहाँ पर से एक आप देख पा रहे होंगे दोस्तों कि एक बहुत ही अच्छी अपग्रेडेशन लाइन ऊपर की ओर जा रही है, लाइफ लाइन से होकर के जा रही है, फिर यहाँ पर से एक लाइन होकर के जा रही है, ठीक है ना। तो जब इस तरह की लाइंस होकर के जाती है तो और ये मैंने एज पहले ही कैलकुलेट करके रखा है, तो ये 41 42 के आसपास एक अच्छा सा इनका विश फुलफिल होगा, ये दिखा रहा है। एक डिजायर जो है इनका मोस्ट एक्सपेक्टेड डिजायर होगा वो फुलफिल होगा, ये बता रहा है यहाँ पर। तो ये ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है हमको कि कुछ फाइनेंशियल में परेशानी होगी। हाँ, एक चीज़ मैं यदि फेट लाइन पे आता हूँ तो फिर मैं बताता हूँ आपको कि फेट लाइन पे यहाँ पर से आप देखिए कि इनका लगभग 26 27 से इनकी फेट लाइन की शुरुआत हो रही है और यहाँ तक जा रही है, और यहाँ से एक दूसरी लाइन, हालांकि यहाँ पर भी एक सपोर्टिव लाइन शुरू हो रही है, लेकिन ये सपोर्टिव लाइन जो है इनको ज़्यादा हेल्प नहीं कर रही है। लेकिन यहाँ पर से अब आप देखिए कि 26 27 से शुरू हो रही है और ये जा रही है कहाँ तक, ये 31 तक ये लाइन एंड हो रही है। तो ये, थर्टी वन नहीं, थर्टी फाइव तक ये एंड हो रही है, इसको मैंने थर्टी फाइव तक लिया था और यहाँ से एक सेकेंडरी लाइन भी जा रही थी। तो ये क्या चांसेस दिखा रहा था कि या तो थर्टी वन थर्टी फाइव के बीच ये कुछ कर रहे होंगे, कुछ जॉब कर रहे होंगे और उसके साथ साथ कुछ और भी सोच रहे होंगे, मतलब एक साथ दो कार्य को कर रहे होंगे और दोनों से कुछ ना कुछ फाइनेंशियल बेनिफिट्स इनको मिल रहा होगा, ये दर्शाती है। या फिर ये क्या कर, या फिर यह एक चीज़ दर्शाती है कि एक काम को छोड़ करके दूसरे काम में ये लग गई होंगी, इसके बारे में ये दर्शाती है। तो सबसे पहले मैं 26 इयर्स के एज से आता हूँ दोस्तों यहाँ पर से। तो इनसे मैंने बार बार प्रेशराइज किया था, पूछा था क्या 26 एज से ही आप कुछ काम करते होंगे, क्या कॉलेजहुड के टाइम से कुछ काम करते होंगे, या फिर ये 26 25 से कुछ आप ना कुछ रिवार्ड पाते होंगे। तो इन्होंने कहा कि नहीं, मैं कुछ ऐसा नहीं पाई हूँ। और लेकिन इसके बाद मैंने जब इनसे पूछा कि क्या 26 27 में ही आपकी शादी हुई है, तो इन्होंने कंफर्म किया यस कि हाँ 26 27 के एज में मेरी शादी हुई है। तो यहाँ से इनकी फाइनेंशियल अपग्रेडेशन की शुरुआत होती है और यहाँ पर ये जा कर के थर्टी वन से इनको जॉब लगी यहाँ पर और थर्टी फाइव तक इन्होंने जॉब किया और उसके बाद थर्टी फाइव से इन्होंने क्या किया, स्किप किया जॉब को और ये फिर से ये जॉब ढूंढ रही हैं। तो ये यहाँ पर आ रही है, यहाँ से आप देख रहे हैं कि एक क्लियर लाइन, एक क्लियर फिट लाइन ये जा रही है। तो जाहिर सी बात है कि आने वाले समय एक डेढ़ साल में इनको फिर से, जो कि अभी वर्तमान एज इनका थर्टी नाइन रनिंग है और ये फोर्टी के बाद मतलब फोर्टी वन में ये जब जैसे ही क्रॉस करेंगी तो इनकी संभावना है, पूरी पूरी संभावना है कि ये कुछ अर्न करने लगेंगी, इनको जॉब अगेन मिल जाएगी अपने फैमिली को सपोर्ट करने के लिए, ये चीज़ बताती है। और फिर ये थ्रू आउट द लाइफ ये जा रही है सर्टन अमाउंट तक, तो ये थ्रू आउट द लाइफ अपने फैमिली को ये फाइनेंशियली सपोर्ट करती रहेंगी, इसके बारे में बताती है। और यहाँ पर भी एक इसके बारे में मैंने नहीं बताया कि यहाँ पर भी एक ऑफशूट नज़र आ रही है जो कि ऊपर की ओर जा रही है। जब भी इस तरह की अपग्रेडेशन, जब भी इस तरह के ऑफशूट हमारे लाइफ लाइन से निकल के ऊपर की ओर जाते हैं तो हमें कुछ ना कुछ लाइफ में देते हैं। और फिर यहाँ पर से भी एक छोटी लाइन दिख रही है, तो कुछ ना कुछ इनको थ्रू आउट द लाइफ फिर से आगे से आगे जाते जाते जाएंगे तो तीन अपग्रेडेशन मिल जाएगा। मीन्स 42 हो गया, फिर उसके बाद 45 हो गया, फिर उसके बाद 47, 48 के आसपास इनको कुछ ना कुछ लाइफ में फिर से गेन मिलेगा, इनको अनफुलफिल्ड डिजायर इनके पूरे होंगे, ये बताती है। उसके बाद एक माइंड लाइन के बारे में जाएं दोस्तों तो माइंड लाइन इतनी लंबी है इनकी, जब इतनी लंबी माइंड लाइन होती है तो क्या होता है ना कि सबसे पहले तो ये लोग कुछ भी यदि ट्राई करते हैं ना तो ट्राई करते रहने पर, ट्राई करते रहने पर ज़्यादा देर में सफलता मिलती है और वो ज़्यादा देर तक भी रहती है। ज़्यादा टाइम वेट करने के बाद भी इनको सक्सेस मिलती है और ज़्यादा टाइम वेट करने के बाद जब सक्सेस मिलती है तो ज़्यादा टाइम तक भी रहती है। दोनों ही इस तरह के माइंड लाइन के गुण होते हैं। और ये यदि कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो ये लोग कैरेक्टरिस्टिक्स में इनका कैरेक्टरिस्टिक्स जो होता है बिल्कुल ही पैसेंस फुल होता है। ये लोग पैसेंस जल्दी नहीं खोते हैं, ये लोग कूल माइंडेड होते हैं, जल्दी गुस्सा नहीं करते हैं। लेकिन हाँ, जिस तरह के इनका जो पोजीशन था, मिडिल फिंगर का जो पोजीशन था, वो ऐसे लोग रिबेलियस कैरेक्टरिस्टिक्स के भी होते हैं। मतलब कि जो इनके उसूल हैं, जो इनके जो इनकी इच्छा होगी वही ये करने की कोशिश करेंगे। लेकिन जुपिटर माउंट है तो जुपिटर माउंट अच्छी खासी जगह लेने के कारण क्या होता है कि ये लोग जो होते हैं फैमिली को अपने कॉन्फिडेंस में भी लेते हैं और फैमिली की भी इनकी चिंता होती है, इसके बारे में भी हम कह सकते हैं। और माइंड लाइन में कुछ खास तो ज़्यादा परेशानी नहीं है, कुछ ज़्यादा कट नहीं नज़र आ रही है, जिससे कि हम कह सकते हैं कि इनको ज़्यादा कुछ परेशानी होने की, परेशान होने की आवश्यकता है। और यहाँ पर एक फ्लोटिंग लाइन है और जब इस तरह की फ्लोटिंग लाइन होती है और इनके हम राइट palm में भी मैंने देखा है तो राइट palm में भी एक हेड लाइन से एक फ्लोटिंग लाइन नज़र आ रही है। तो जब इस तरह की फ्लोटिंग लाइन होती है तो हम कह सकते हैं कि ये एम्बिशियस होते हैं, काफ़ी एम्बिशियस होते हैं। अपने लाइफ को अपग्रेड रहने करने के लिए ये हमेशा ये कुछ ना कुछ काम करते रहेंगी, कुछ ना कुछ सोचती रहेंगी, कुछ ना कुछ आगे करती रहेंगी। ये सारी चीज़ें बताती हैं। हार्ट लाइन की बात की जाए दोस्तों तो हार्ट लाइन के बारे में मैंने पूरी तरह से बता चुका है पहले ही। और उसके बाद यदि यहाँ पे एंडिंग पॉइंट की हम बात करें तो एंडिंग पॉइंट में आप देख पा रहे होंगे कुछ पोर्शन जो है इनका टच कर रहा है जुपिटर माउंट को। जब जुपिटर माउंट को इस तरह से कुछ पोर्शन टच करता है तो ये लोग न दूसरों को हानि पहुंचाते हैं और न दूसर न अपने आप को हानि पहुंचाना देना पसंद करते हैं। इस तरह के कैरेक्टरिस्टिक्स वाले ये लोग इंसान होते हैं। तो दोस्तों यह मेरा इस हाथ के बारे में यह एनालिसिस था। आशा है मुझे कि आप लोगों को यह मेरा एनालिसिस अच्छा लगा होगा। और यदि आप भी मेरे आप भी मुझसे जुड़ना चाहते हैं, यदि आप भी अपने palm की एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो आप भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और सब्सक्राइब करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सब्सक्राइब बटन जो है उसको प्रेस करना और बेल आइकन को भी पे भी क्लिक करना है। और यदि आप हमसे कनेक्ट करना कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक पेज पे जाकर के कनेक्ट हो सकते हैं। उसका लिंक मैं इस वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मैं दे दूंगा। दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए।